सभी को नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके YouTube channel CG study zone पे। कहाँ पे जी? Cg Study Zone पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे फ्री में आपको ऑनलाइन क्लासेस उपलब्ध कराई जाती हो, चाहे आप cgpsc हो या cgvaypam हो या cgpolice भर्ती हो, इसके लिए आपको फ्री में ऑनलाइन क्लासेस उपलब्ध कराई जाती हैं। हम लोग MCQ question सॉल्व करते हैं, ठीक है जी। क्या सॉल्व करते हैं? एमसीक्यू। लेकिन एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व कर ले से हम लोग थ्योरी पढ़ते हैं, आपको थ्योरी भी फ्री में प्रोवाइड कराई जाएगी। तो आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्या पढ़ेंगे जी? छत्तीसगढ़के उद्योग। क्या पढ़ेंगे? छत्तीसगढ़केउद्योग के बारे में देखेंगे। छत्तीसगढ़केउद्योग हर exam के व्यू से देखा जाए तो इस टॉपिक से लगभग दो से तीन क्वेश्चन आपके आते ही आते हैं। तो ये थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है, इसलिए हम लोग इसको दो से तीन पार्ट में पढ़ेंगे, ठीक है जी। दो से तीन पार्ट में पढ़ेंगे। लगभग हम लोग, अ, पैंतीस से चालीस एमसीक्यू क्वेश्चन हम लोग इस पार्ट में सॉल्व करेंगे। ओके जी। तो जो चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को जो पहला वीडियो है आपके स्क्रीन पर पहले प्रोवाइड हो और आप लोग मेरा जो यूट्यूब में जो वीडियो डलता है वो लोग आप लोग पहले देखें। ओके जी, ज़्यादा हम लोग बात ना करते हुए हम लोग क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन से पहले हम लोग हल्का थ्योरी सॉल्व करते हैं। आप लोगों का बहुत सपोर्ट मिल रहा है, बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, आप लोग का, अ, अच्छे शेयर अच्छे कमेंट आ रहे हैं, तो इससे मैं भी मोटिवेट होकर आप लोगों के लिए आज थोड़ा सा एक्स्ट्रा आप लोगों के लिए थ्योरी क्लासेस थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ेंगे और नॉलेज की चीज़ें पढ़ेंगे, तो आप लोग वीडियो पर बने रहें। ओके जी, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा थ्योरी देखते हैं। क्या देखते हैं जी? थोड़ा थ्योरी देखते हैं। थ्योरी में देखेंगे, क्या देखेंगे? थ्योरी में देखते हैं। थ्योरी में देखेंगे क्या, पहले देखते हैं आपका औद्योगिक पुरस्कार योजना। औद्योगिक पुरस्कार योजना क्वेश्चन पूछा गया है। औद्योगिक पुरस्कार योजना कब प्रारंभ किया था? कब प्रारंभ किया था? दो हज़ार नौ में प्रारंभ किया गया था। कब प्रारंभ किया गया था जी? दो हज़ार नौ में प्रारंभ किया गया था। पुरस्कार श्रेणी कितने श्रेणी में दिया जाता है ये पूछता है। पांच श्रेणी में पुरस्कार दिया जाता है। कितने श्रेणी में दिया जाता है? आपके पांच श्रेणी में दिया जाता है। और वो पांच श्रेणी कौन-कौन से हैं ये तो cgpsc बड़े एग्जामों में पूछे जाते हैं, पर भी इसको हम लोग देख लेते हैं। जो पांच श्रेणी है, पहला श्रेणी में है आपका क्या है? सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों के समग्र मूल्यांकन हेतु। दूसरा है अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग द्वारा स्थापित सूक्ष्म एवं लघु उद्योग। तीसरा आपका निर्यातक सूक्ष्म एवं उद्योग।
चौथा महिला उद्यमी द्वारा स्थापित उद्योग, पांचवा स्टार्टअप इकाइयाँ। इनको एक मोटे मोटे रूप में आप लोग एक बार ऐसी पढ़ लेना। पांचों जो पुरस्कार हैं, यहाँ से क्वेश्चन बहुत आने के कम है, लेकिन पूछेंगे क्या, पुरस्कार श्रेणी कितने में दिए जाते हैं, पांच श्रेणी में दिए जाते हैं। पुरस्कार राशि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने तरीके से पुरस्कार राशि दिया जाता है, तीन तरीके से, प्रथम, द्वितीय और तृतीय। प्रथम में दिया जाता है एक लाख इक्यावन हज़ार, द्वितीय में एक लाख, तृतीय में इक्यावन हज़ार आपको क्या दिया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है। क्या दिया जाता है जी, आपका पुरस्कार दिया जाता है। ओके ठीक है, तो ये हो गया औद्योगिक पुरस्कार के बारे में। अब देखते हैं छत्तीसगढ़ में, कहाँ, छत्तीसगढ़ राज्य में औद्योगिक, औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड, क्या है, औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? क्या देखेंगे, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना कब हुई थी जी? इसकी स्थापना आपका सात अप्रैल 2001, कब हुई थी? सात अप्रैल 2001 को हुई थी। किसकी स्थापना? औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल 2001। कब? सात अप्रैल 2001 को। याद रखना 2001 को। कब हुआ था? सात अप्रैल 2001 को। इसका कार्यालय, इसका कार्यालय कहाँ है ये भी पूछता है। इसका कार्यालय है आपका हमारे राजधानी रायपुर सिटी में इसके कार्यालय है। कहाँ है? रायपुर सिटी में इसके कार्यालय है। ओके जी, तो आप लोग छत्तीसगढ़ औद्योगिक विकास लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल 2001 को। कार्यालय कहाँ है? आपके रायपुर सिटी में है। कहाँ है? रायपुर सिटी में है। अब देखेंगे छत्तीसगढ़ के प्रमुख औद्योगिक विकास केंद्र। ठीक, मैं आपको ये पीडीएफ में क्या दे दिया हूँ, ये नक्शा दे दिया हूँ, यहाँ पे आप मानचित्र के थ्रू देख सकते हैं, लेकिन मैं इसको आपको अच्छे से पूरे कौन कौन से ज़िले में कौन कौन से औद्योगिक क्षेत्र हैं वो आपको अच्छे से बताता हूँ। आपकी सुविधा के अनुसार से दे दिया हूँ, आप लोग देख लेना, लेकिन हम लोग इसको थोड़ा सा डील से पढ़ते हैं। ठीक है जी, ये अपन मैप बनाते हैं। ये हुआ आपका छत्तीसगढ़ का नक्शा। हम लोग ऊपर एरिया को थोड़ा सा बड़ा बना रहे हैं क्योंकि ऊपर से पढ़ते आएंगे सरगुजा संभाग से। ठीक, ये हुआ आपका ऊपर वाला सरगुजा संभाग। कौन सा संभाग जी? सरगुजा संभाग। सरगुजा संभाग में ये हुआ मनेंद्रगढ़। कौन सा है? मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, इसको बोलेंगे एम सी बी। ठीक, तो यहाँ पे मनेंद्रगढ़ चिरमिरी में कौन सा है आपका, इसको कलर चेंज करते हैं, कौन सा है आपका परसागढ़ी। कौन सा है? परसागढ़ी।
गढ़ी, ठीक, कहाँ पे? ये मनेंद्रगढ़ में, परसागढ़ी, ठीक। कोरिया में नहीं है, सॉरी इसको रेड पेन करते, रेड कलर करते हैं। कोरिया में आपका एक भी नहीं है, कहाँ पे? कोरिया में नहीं है, इसलिए इसको छोड़ते हैं, ठीक। परसागढ़ी, अपन नक्शे वाइज से चलेंगे आपको याद होगा। देखो नाम जो है नया है आपका, नॉर्मल गांव के पास का आप गांव के नाम बोलोगे तो आपको याद आ जाता है झट से, लेकिन जिसको आप जानते नहीं, पहली बार सुने वो याद नहीं आता। मैं भी पहली बार पढ़ा था तो मेरे को भी याद नहीं था, लेकिन बार बार पढ़ने से याद हो गया। आप इसको एक से दो बार रिवाइज़ करोगे, परसागढ़ी परसागढ़ी तो कहाँ? मनेंद्रगढ़ में, तो ऐसे भी याद रख सकते हो। परसागढ़ी, पर्स कहाँ गिरा, या छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं पर्स गिरीश मनेंद्रगढ़ में, पर्स गिरीश मनेंद्रगढ़ में, कहाँ? मनेंद्रगढ़ में, पर्स गिरीश मनेंद्रगढ़ में, कहाँ गिरा जी? पर्स गिरा मनेंद्रगढ़ में, कहाँ? मनेंद्रगढ़ में, पर्स गिरा मनेंद्रगढ़ में, पर्स गिरा आपका कहाँ? मनेंद्रगढ़ में, मनेंद्रगढ़ में, पर्स गिरा मनेंद्रगढ़ में। ऐसा आप कोड याद रख सकते हैं, पर्स गिरा मनेंद्रगढ़ में, कहाँ गिरा जी पर्स? मनेंद्रगढ़ में गिरा, ओके ठीक। अब मनेंद्रगढ़ कोरिया में कोई नहीं, फिर सूरजपुर में भी कोई नहीं, इधर आपका बलरामपुर में भी कोई नहीं, इधर देखते हैं सरगुजा और जशपुर में। तो सबसे पहले सरगुजा में चलते हैं, कहाँ चलते हैं? सरगुजा में। सरगुजा में आपका कौन सा है? गंगा खुर्द, गंगापुर खुर्द, गंगापुर खुर्द, गंगापुर खुर्द एक। दूसरा है नयनपुर, नयनपुर और गिरी, गिरिवरगंज, कौन सा है? गिरिवरगंज, ठीक। कहाँ पे ये? सरगुजा में, सरगुजा में गंगापुर खुर्द और नयनपुर गिरिवरगंज, गंगापुर खुर्द, नयनपुर गिरिवर, गिरिवरगंज, कहाँ पे है? सरगुजा में। अब ये आपका जशपुर जिला, जशपुर में एक है, सिर्फ एक, जशपुर में एक याद रखना आपका बन गांव। कौन सा गांव? बन गांव, बन गांव, गांव कहाँ बना? जशपुर में बना बन गांव, ये है आपका बन गांव। तो सरगुजा संभाग में तीन जगह, मनेंद्रगढ़ में, सरगुजा में और जशपुर में। मनेंद्रगढ़ में पर्स गिरा, पर्स गिरीश कहाँ गिरीश जी? मनेंद्रगढ़ में। कहाँ गिरा पर्स गिरा? मनेंद्रगढ़ में, ठीक। और सरगुजा में, सरगुजा में गंगापुर खुर्द, नयनपुर गिरिवरगंज, नयनपुर गिरिवरगंज और बन गांव, कौन गांव? बन गांव जशपुर में, बन गांव जशपुर में। अब जशपुर के जस्ट नीचे अपन आते हैं कहाँ पे? ये रायगढ़ एरिया में। कहाँ पे जी? ये रायगढ़ में। कहाँ पे पहुँचे हम? रायगढ़ में।
जशपुर के जस्ट नीचे पहुँचे रायगढ़, ठीक है। जशपुर के जस्ट नीचे क्या है जी आपका रायगढ़ सिटी। रायगढ़ सिटी में सॉरी सॉरी मैं इसको एक ही कलर से करना चाह रहा हूँ, ये हाँ क्या है रायगढ़ सिटी में, रायगढ़ सिटी में आपका क्या है लारा, क्या है रायगढ़ सिटी में लारा, सियारपाली और मोहापाली। तो यहाँ पे बाकी याद नाम ना रखो, लारा याद रखो। क्या है लारा। मैं आपको pdf में दे दूंगा, लेकिन यहाँ पे नक्शे से बता रहा हूँ क्या है लारा, लारा, लारा। ओके, अपन सिर्फ अभी बिलासपुर और सरगुजा संभाग देखेंगे, ठीक। अब उसके बाद ये ऊपर वाला एरिया कोरबा, कौन सा है ऊपर वाला एरिया कोरबा चले गए। यहाँ पे शक्ति है, ठीक, कौन सा है शक्ति, ये शक्ति, शक्ति में क्या है आपका बारह द्वार, क्या है शक्ति में बारह द्वार, शक्ति में बारह द्वार। जांजगीर चांपा, कौन सा है आपका जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा में कापन और मुक्ताराज, जांजगीर चांपा में आपका कापन, क्या है आपका कापन और मुक्ताराज, मुक्ताराज, जांजगीर चांपा में कापन और मुक्ताराज। आप लोग ना नए नए नाम है तो कंफ्यूज होगा ही, एक बार ध्यान से सुनो, रिपीट करूंगा याद हो जाएगा, आप बेफिक्र रहिए, ठीक है, याद करवानी मेरी जिम्मेदारी है। ओके, तो अपन पहुँचे जांजगीर चांपा में, ठीक। अब रिपीट चलते हैं, कहाँ चलते हैं फिर से देखते हैं। फिर से सरगुजा संभाग में सिर्फ तीन जगह, परसा कहाँ गिरा जी, परसा गिरा मनेंद्रगढ़ में, परसा कहाँ गिरा मनेंद्रगढ़ में, परसा कहाँ गिरा मनेंद्रगढ़ में। चार बार बोलोगे याद हो जाएगा। परसा कहाँ गिरा मनेंद्रगढ़ में। अब आए सरगुजा, सरगुजा में गंगापुर खुर्द, नयनपुर और आपका गिरवंजगंज, गंगापुर खुर्द, नयनपुर, गिरवंजगंज, ठीक है, नयनपुर, गिरवंजगंज। और जशपुर में कौन सा है, जशपुर में आपका बनगांव, कौन सा गांव बनगांव, कहाँ है जशपुर में, बनगांव कहाँ है आपका जशपुर में, बनगांव कहाँ है जशपुर में। अब जशपुर के नीचे आए रायगढ़, रायगढ़ में लारा, कौन सा याद रखना है रा ला रा। शक्ति, शक्ति में बारह द्वार, शक्ति में आपके बारह द्वार, शक्ति में बारह द्वार, शक्ति में बारह द्वार। तो शक्ति कहाँ दिखाते हैं जी अपन लोग, शक्ति तो कुश्ती मैदान में दिखाते हैं, लेकिन याद रखना शक्ति कहाँ दिखाते हैं अपन द्वार में दिखाते हैं। शक्ति कहाँ दिखाते हैं द्वार में।
या ऐसे अननोन हो जाएगा, लेकिन बता देता हूँ मैं, आप लोग जैसे समझे। देखो शक्ति कहाँ दिखाते हैं, शक्ति दिखाते हैं। देखो शक्ति कौन दिखाता है, जो एकदम नशे में टून हो जाता है ना, वो शक्ति दिखाता है। कौन दिखाता है, नशे में टून हो जाता है वो शक्ति दिखाता है। तो नशे में टून होने के लिए आजकल के मॉडल ज़माने के लोग कहाँ जाते हैं, बार जाते हैं। कहाँ जाते हैं, बार। तो शक्ति कहाँ दिखाएंगे, बार में दिखाएंगे। शक्ति दिखाते हैं कहाँ जी, बार में। तो उससे बार से बारह द्वार, बार से बारह द्वार हो गया। जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा में कापन याद रखना और मुक्त, मुक्तराज, मुक्त राज, जांजगीर में कापन और मुक्तराज हो गया। ये हो गया आपका कहाँ, सरगुजा संभाग और बिलासपुर संभाग के कुछ एरिया। अब अपन बिलासपुर देखते हैं, कौन सा देखते हैं, बिलासपुर। ये हुआ फिर से आपका chhattisgarh का मानचित्र, ठीक। ये सरगुजा संभाग है, ये बिलासपुर देखते हैं। बिलासपुर में अपन रायगढ़ देख लिए, शक्ति देख लिए, जांजगीर देख लिए। शक्ति कहाँ दिखाथन जी, बार में दिखाथन। शक्ति कहाँ दिखाथन, बार में दिखाथन। अब ये हुआ बिलासपुर संभाग, ठीक, कहाँ, बिलासपुर जिला। अब बिलासपुर जिला में देखो, देखो बिलासपुर में आप लोग नाम सुने होंगे। बिलासपुर में क्या नाम सुने होंगे जी, बिलासपुर में तिफरा मंदिर का नाम सुने हो, तिफरा मंदिर। बिलासपुर में किसका नाम सुने हैं, तिफरा माता का मंदिर है, बिलासपुर में है तिफरा मंदिर, ठीक। तो तिफरा मंदिर, तिफरा के मंदिर में, तिफरा के कोड बता रहा हूँ मैं आपको, तिफरा के मंदिर, तिफरा के मंदिर में सिर में बेल लिए, का लिए, बेल लिए, बेल लिए पहरी देथे गोरी हा। कौन हा देथे, पहरी। पहरी मतलब पहरी देना मतलब रखवारी करना। पहरी देथे, देथे कौन हा, गोरी हा। गो गोरी, एक गोरी लड़की है पहरी देथे। एक बार रिवाइज करते हैं। बिलासपुर में क्या है, तिफरा मंदिर है। क्या है जी, बिलासपुर में तिफरा मंदिर है। तो तिफरा के मंदिर में, तिफरा के मंदिर में सिर में, तिफरा के जो मंदिर है, ये तिफरा का मंदिर है, ठीक। इस तिफरा के मंदिर में सिर में, कहाँ पे, सिर में बेल लिए, सिर में, सिर में अपन का लिए, बेल लिए। बेल, बेल जो होता है ना, बेल खाते हैं, बेल पत्ता उसका फल होता है। बेल लिए पहरी देथे गोरी हा। कौन हा देथे, पहरी देथे गोरी हा, ठीक। तो तिफरा के मंदिर में, कहाँ पे, तिफरा के, इसको मैं अलग कर देता हूँ, जो हेडलाइन जो हमको पढ़ना है उसको अलग करता हूँ मैं। ये हुआ तिफरा के मंदिर में, कहाँ पे जी, तिफरा के मंदिर में, तिफरा के मंदिर में, कहाँ के मंदिर में? तिफरा के मंदिर में सिर में, कहाँ पे? सिर में बेल लिए पहरी देथे गोरी हा। कौन हा पहरी देथे? गोरी लड़की हा, पहरी देथे गोरी लड़की हा। तब देखो तिफरा से, यहाँ पर तिफरा से तिफरा आया, ठीक, तिफरा, तिफरा के मंदिर में सिर में, सिर से का आया? सिर से का आया जी? सिर से सिरगट्टी, सी से सिर गिट्टी, सिर से सिरगिट्टी, सिरगिट्टी में, सिर में ना, सिर में बेल लिए, बे से, बे से क्या हो जाएगा? बेलगहना। क्या हो जाएगा जी? बेल गहना, बे से बेलगहना, बे से बेलगहना लिए पहरी देथे गोरी हा। पहरी से क्या हो जाएगा? सिलपहरी, पहरी से क्या हो जाएगा? सिलपहरी, क्या हो जाएगा? सिलपहरी देथे गोरी हा। गोरी से द गोरी, गोरी से द गोरी। ये है आपके लिए ट्रिक, ठीक। तो बिलासपुर के तिफरा, बिलासपुर में जो तिफरा मंदिर है, तिफरा के मंदिर में, कहाँ पे? तिफरा के मंदिर में सिर में बेल लिए, सिर में का लेते हैं जी हम? बेल लिए पहरी देथे गोरी हा। तो तिफरा से आपका तिफरा, सिर से सिरगिट्टी, बेल से बेलगहना और पहरी से सिलपहरी और गोरी से दगोरी। ये हुआ आपका बिलासपुर जिला। बिलासपुर जिला में ये है। तो बिलासपुर जिला खत्म। अब बिलासपुर के बाद अपन देखते हैं क्या, बिलासपुर के बाद है हमारा आपका बिलासपुर के ऊपर में जस्ट गौरेला पेंड्रा मरवाही है। क्या है आपका? गौरेला पेंड्रा मरवाही है। क्या है जी? गौरेला पेंड्रा मरवाही है। दो मिनट, ये आपका यहाँ पे गौरेला पेंड्रा मरवाही है, ठीक। गौरेला पेंड्रा, ये जी एम पी बोलते हैं इसको, गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो गौरेला पेंड्रा मरवाही में एक नाम याद रखना, अंजनी। क्या है? अंजनी। पूछता है ना ये, इसलिए मैं इतना बता रहा हूँ क्योंकि क्षेत्रवार पूछता है, तिफरा कहाँ है, दगोरी कहाँ है, इसीलिए बता रहा हूँ। हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, वो पूछा गया है। तो गौरेला पेंड्रा में अंजनी कहाँ है? अंजनी, ठीक। और उसके जस्ट नीचे में यहाँ पे आपका मुंगेली, मुंगेली में क्या है जी? मुंगेली में आपका खमरिया याद रखना, मुंगेली में आपका खमरिया, खमरिया, मुंगेली में क्या है आपका खमरिया, मुंगेली में क्या है आपका खमरिया। ये हो गया आपका सरगुजा संभाग और बिलासपुर संभाग। एक बार रिपीट करते हैं, साथ में बोलना आपको चीज़ें यहीं पे याद होगा। सरगुजा संभाग में तीन जिले, एक है मनेंद्रगढ़, तो पर्स गिरा कहाँ पे? मनेंद्रगढ़ में। कहाँ गिरा जी? पर्स गिरा मनेंद्रगढ़ में, पर्स गिरा मनेंद्रगढ़ में, ठीक। सरगुजा में आपका गंगापुर खुर्द और नयनपुर गिरवरगंज, नयनपुर गिरवरगंज। जशपुर में बनगांव, कहाँ? बनगांव, जशपुर में बनगांव है। जशपुर के नीचे जस्ट रायगढ़, रायगढ़ में लारा, रायगढ़ में लारा है। उसके बाद शक्ति, शक्ति, शक्ति कैसे आथे? बाहर जाबे तो शक्ति आथे, शक्ति बर बाहर जाए लगथे। भाई जो दारू पीते हैं, मंद पीते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो नशा हो जाता है तो उसके पास शक्ति आ जाता है। तो शक्ति लाने के लिए कहाँ जाएंगे अपन? बाहर जाएंगे। तो बाहर से बारह द्वार, ठीक। और जांजगीर चांपा में कापन और मुक्तराज, कापन और मुक्तराज, ये हो गया आपका। अब उसके बाद बिलासपुर संभाग, बिलासपुर सिर्फ बिलासपुर जिले में, तो बिलासपुर में फेमस मंदिर कौन सा है? तिफरा मंदिर। तो तिफरा के मंदिर में सिर में बेल लिए पहरी देथे गोरिहा, कौन देथे? गोरिहा। तो तिफरा से तिफरा, सिर से सिरगिट्टी, बेल से बेलगहना, पहरी से सिलपहरी और गोरी से दगोरी। ये हुआ कहाँ पे? बिलासपुर में। ये आपका गौरेला पेंड्रा मरवाही में अंजनी, अंजनी और मुंगेली में आपका खमरिया। मैं इस सबको क्लियर करता हूँ, आपको अच्छे से बना के मैं pdf में दे दूँगा। जिसको pdf चाहिए वो लिंक पे, और ये आपका मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven five double six one double nine two six zero. यहाँ पे आप लोग कमेंट मैसेज करें, सेंड pdf, मैं आपको pdf free में प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है जी। तो यहाँ तक देख लिए हम लोग बिलासपुर संभाग कंप्लीटेड। अब बिलासपुर संभाग के बाद अपन चलते हैं कहाँ पे? दुर्ग संभाग चलेंगे, फिर रायपुर संभाग चलेंगे। ये ऊपर एरिया ख़त्म, इसलिए इसको ख़त्म कर दिए। ये सरगुजा ख़त्म, बिलासपुर ख़त्म। अब ये हो गया दुर्ग संभाग। देखते हैं कौन सा संभाग, दुर्ग संभाग। दुर्ग संभाग में यहाँ पे है कवर्धा। क्या है जी? कवर्धा। ठीक, कवर्धा से चलते हैं। कवर्धा में है हरियन छपर, छपरा, ह, इसको अलग अलग कलर करते हैं। क्या है आपका? हरी, हरिन, हरिन छपरा, हरिन छपरा। ठीक, तो छपरी लोग कहाँ रहते हैं? याद रखना, छपरी लोग कवर्धा में रहते हैं। और छपरी कौन है? क्या कांड हुआ था आपको पता है ना कवर्धा में? कवर्धा में क्या कांड हुआ था? तो छपरी लोग कहाँ रहते हैं? कवर्धा में रहते हैं। ऐसे माइंड पे मत लेना भैया, कवर्धा वाले अगर कोई हो तो मैं पढ़ाने के लिए, याद कराने के लिए आपको बोल रहा हूँ। ठीक है, तो छपरी लोग कहाँ रहते हैं? कवर्धा में रहते हैं। छपरी लोग कहाँ रहते हैं जी? कवर्धा में रहते हैं। अब कवर्धा के नीचे आ गए अपन राजनांदगांव। कहाँ पे? राजनांदगांव में। राजनांदगांव में एक दो ठो याद रखो, एक तो जोरातराई, जोरा तरई और इंदवानी, इंदवानी, जोरातराई और इंदवानी। राजनांदगांव में जोरातराई और इंदवानी, इंदवानी, जोरातराई और इंदवानी। ठीक, यहाँ पे आपका दुर्ग जिला, दुर्ग जिला में आपका बोरई याद रखना, कौन सा? बोरई। ठीक, तो ऐसे याद रखना, बहुत बोर लगता है जी, कहाँ पे? दुर्ग में बहुत बोर लगता है, दुर्ग में, दुर्ग में बहुत बोर लगता है। या छत्तीसगढ़ी में बोल सकते हैं, दुर्ग में बहुत बोर लगते हैं। ठीक, दुर्ग में बहुत बोर लगता है। कहाँ बोर लगता है? दुर्ग में लगता है। कहाँ बोर लगता है? दुर्ग में लगता है। और कहाँ छपरी लोग रहते हैं? कवर्धा में छपरी लोग रहते हैं। कहाँ पे रहते हैं? कवर्धा में छपरी लोग रहते हैं। ओके जी, उसके बाद अपन दुर्ग हो गया, ये हो गया सर बेमेतरा आपका दुर्ग संभाग। दुर्ग संभाग के बाद यहाँ पे आपका बलौदा बाजार, कौन सा है आपका? बलौदा बाजार। बलौदा बाजार में औरेठी याद रखना, औरेठी, बलौदा बाजार में आपका औरेठी, औरेठी सबसे छोटा औद्योगिक विकास केंद्र है। ठीक है, और औरेठी सबसे छोटा विकास केंद्र है, औद्योगिक विकास केंद्र है। तो औरेठी, रेठी, रेठी मतलब क्या होता है? पतला दुबला। <laughs> रेठी मतलब पतला दुबला होते। तो रेठी टुरी मन कहाँ के? बलौदा के बाजार में। कहाँ के? बलौदा के बाजार में रेठी टुरी मन मिलते। कहाँ मिलते जी? बलौदा के बाजार में रेठी टुरी मन, रेठी टुरी मन बलौदा के बाजार में रेठी टुरी मन मिलते। कहाँ के? इसको लिखता हूँ मैं, बलौदा के बाजार में। कहाँ के बाजार में? बलौदा के बाजार में रेठी टुरी मन मिलते, रेठी टुरी मन मिलते। लड़की लोग माइंड पे मत लेना, याद करने के लिए कर सकते हैं हम कुछ भी। ठीक, तो रेठी टुरी मन कहाँ मिलते? बलौदा के बाजार में। रेठी टुरी मन मिलते आपके बलौदा बाजार में, रेठी टुरी मन मिलते बलौदा बाजार में रेठी टुरी मन मिलते। ऐसे भी बाजार जाओगे तो लड़कियां लोग रहते हैं, तो रेठी और रेठी हो गया। उसके बाद अपन महासमुंद आते हैं। ये आपका महासमुंद कहाँ जी? महासमुंद। महासमुंद में बिरकोनी याद रखना, क्या याद रखना? बिरकोनी, बिरकोनी। ये महासमुंद में बीरकोनी, महासमुंद में कोनी, तो महासमुंद में बीरकोनी, महासमुंद में बीरकोनी। और ये आपका गरियाबंद, गरियाबंद में बेलटुकरी याद रखना, बेल टुकरी। तो बस ऊपर नीचे याद रखना, ऊपर में है बीरकोनी, नीचे में बेल टुकरी, ऊपर में बीरकोनी, नीचे में बेल टुकरी, नीचे में है आपका बेल टुकरी। ठीक, अब अपन रायपुर देखते हैं। क्या देखते हैं? रायपुर। आपका जो रायपुर है ये, chhattisgarh का नक्शा हुआ सरगुजा संभाग, बिलासपुर संभाग, ठीक, ये दुर्ग संभाग खत्म। अब ये अपन पढ़ते हैं रायपुर सिटी। क्या पढ़ेंगे जी? रायपुर सिटी। तो रायपुर में, रायपुर हम लोग एक गाना सुने होंगे छत्तीसगढ़ी में, ए रायपुर के भांटो दिलदार हवेगा, सुने हैं ना, ऐसी तो कुछ गाना चलता है, तो अपन उसी गाने से कुछ बनाए हैं रायपुर में। तो रायपुर के भांटो, जो कलर कर रहा हूँ वो अलग कलर कर रहा हूँ, वो ही को पढ़ना है। भांटो, रायपुर के भांटो, ठीक है, रायपुर के कौन जी? भांटो। आमाला, काला, रायपुर के भांटो आमाला, ये ला है वो साइलेंट है ना, आमाला, आमाला। सिर में, कामा सिर में, सिल में, सिल में ना ये ला है, ये क्या है आपका ला है, सिल में, सिल में। उर देथे, उर मतलब अपन, उर मतलब क्या है जी? उर जैसे कि मतलब बिछा देना नहीं होते, उर देथे, उर दिस, ऐसा कुछ उर देथे, तो उर देथे और भन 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 करथे, का करथे? भन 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 करथे। मैं एक बार पूरा लिख देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि बोल ये है क्या। भन भन उर दे थे, उर देथे और भन भन करथे, भन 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 करथे, ठीक। तो गाना क्या है? रायपुर के भांटो, रायपुर के कौन जी? रायपुर के भांटो आमाला, काला आमाला सिल में, सिल देखे ना, ऐसा सिल लोढ़ा होता है, सिल में उर देथे, उर देथे मतलब बिछा देथे और भन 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 करथे। ये हो गया रायपुर का। क्षेत्रवार पूछता है इसलिए याद करा रहा हूँ, ठीक है। तो गाना सुने हैं, रायपुर के भांटो दिलदार हवेगा, तो रायपुर के भांटो आमाला सिल में उर देथे और भन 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 करथे। रायपुर के भांटो हा आमाला सिल में, जो सिल है ओमे उर देथे, भन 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 करथे, ठीक। अब देखते हैं भांटो। भांटो से हुआ आपका क्या जी? भांटो से रावा भांठा, भांटो से आपका रावा भांठा, ठीक। भांटो से क्या हुआ जी? रावा भांठा। आमा से आमा सिवनी, आमा से आपके आमा सिवनी, आमा से आमा सिवनी, ठीक। सिल से, सिल से सिलतरा, सिल से सिलतरा, सिल से सिलतरा। और उर से उरला। और भन भन से भनपुरी, भन भन से भनपुरी। ठीक, तो गाना गाए साथ में, ये रायपुर के भांटो आमाला सिर में उर देथे भन भन करथे। ये रायपुर के भांटो आमाला सिर में सिल में सिल में उर देथे और भन भन करथे। तो भांटो से जी, भांटो से रावा भांठा, आमा से आमा सिवनी, सिल से सिलतरा और उर से उरला और भन भन से भनपुरी। ये हुआ रायपुर का। ठीक, ये हुआ आपके रायपुर का। उसके बाद रायपुर के बाद अपन पहुंचते हैं यहाँ पे धमतरी। कहाँ पे? धमतरी। धमतरी में आपका क्या है? धमतरी में है आपका श्यामा तरई, श्यामा तरई, श्यामा तरई। क्या है? श्यामा तरई। और एक ठो जी जाम गांव, जी जाम गांव, जी जाम गांव। यहाँ पे कोचोर पोचोर हो गया है, मैं इसको अच्छे से आपको बना के pdf में दे दूंगा, आपके समझाने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जा रहा है। ठीक है, तो अपन रायपुर संभाग फिर से यहाँ पे देखते हैं। रायपुर संभाग में आपका अपन देखे कहाँ पे, कहाँ के छपरी, कहाँ के छपरी लड़का, कवर्धा के छपरी लड़का, कहाँ के छपरी लड़का, कवर्धा के छपरी लड़का। जोरा तरे और इंदवानी कहाँ है जी? राजनांदगांव में। कहाँ है जोरा तरे इंदवानी? राजनांदगांव में। और बोर कहाँ लगते हमन ला? बहुत बोर लगते दुर्ग सिटी में, बहुत बोर लगते। ये हो गया आपका दुर्ग संभाग। ठीक, अब राय कहाँ चलते हैं? बलौदा बाजार। तो बलौदा के बाजार में रेठी टूरी, कहाँ के? बलौदा के बाजार में रेठी टूरी। तो रेठी से औरेठी, औरेठी सबसे छोटा औद्योगिक विकास केंद्र है और रेठी। ठीक, महासमुंद में क्या जी? महासमुंद में बिरकोनी और गरियाबंद में बेल टुकरी, गरियाबंद में बेल टुकरी। ठीक, अब रायपुर जिला देखते हैं। रायपुर में तो अब गाना सुने हैं, रायपुर के भांटो आमाला सिल में, सिल में उर देथे और भन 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 करथे। भांटो से रावा भांटा, आमा से आमा सिवनी, सिल से सिलतरा, उर से उर्ला और भन भन से भनपुरी। कोट कैसा लगा ये कमेंट जरूर करना। ठीक, अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा तो फिर मैं और मेरे साथ मैं जो पढ़ता हूँ वैसा टाइप का बनाया हूँ तो फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा। कई लोगों को अच्छा नहीं लगता, लेकिन कई कई जगह में यूज़ करना चाहिए, कई कई जगह में चीज़ों को ट्रेस करना चाहिए। ठीक, आपका धमतरी, धमतरी में श्यामा तराई और जिम गांव, धमतरी में श्यामा तराई और आपका जिम गांव। ये हो गया आपका कौन सा?
कौन सा जी? आपका रायपुर संभाग खत्म। अब रायपुर संभाग के बाद अपन चलेंगे बस्तर संभाग। ये हम कौन सा पढ़ लिए? सरगुजा। सरगुजा में कौन सा पढ़े? मनेन्द्रगढ़ में क्या पढ़े जी? परसा कहाँ गिरथे? मनेन्द्रगढ़ में। यहाँ पे जसपुर में पढ़े, जसपुर में गिरुआ पहला गंगा खुर्द, क्या पढ़े? गंगा खुर्द, ठीक। फिर उसके बाद नयनपुर, गिरवर, गिरिवरगंज, ठीक। और जसपुर में बरगांव, जसपुर में बरगांव, जसपुर में ये जसपुर, जसपुर के नीचे आपका रायगढ़ में लारा, रायगढ़ में लारा। शक्ति में क्या है? शक्ति कैसे आथे? बाहर जाबे त शक्ति आथे, बाहर जाबे त शक्ति आथे, बारह द्वार। ये आपके जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा में क्या है जी? कापन, क्या है? कापन और मुक्ताराज, ठीक। अब बिलासपुर बताए हो तो बिलासपुर के तिफरा के मंदिर में सिल में बेल लिए पहरी देथे गोरिहा, ये कोड है। बिलासपुर, बिलासपुर में का है? तिफरा मंदिर है। का है जी? तिफरा मंदिर। तिफरा के मंदिर में, बिलासपुर में तिफरा मंदिर है। तिफरा के मंदिर में सिल में बेल लिए पहरी देथे कोना? गोरिहा। ये आपके गौरेला पेंड्रा अंजनी, गौरेला पेंड्रा में क्या है जी? अंजनी। मुंगेली में आपके खमरिया, मुंगेली में खमरिया। और कहाँ के लड़का मन छपरी है? कवर्धा के। राजनांदगांव में जोरा तोरे इंदवानी। बोर कहाँ लगथे? दुर्ग में बोर लगथे, ठीक। बाकी अभी जस्ट पढ़े हैं। अब पढ़ते हैं बस्तर संभाग। क्या पढ़ेंगे? बस्तर संभाग। ये आपका बस्तर संभाग, ये बस्तर संभाग, ये सरगुजा हो गया, बिलासपुर हो गया, कवर्धा, दुर्ग संभाग हो गया, रायपुर संभाग खत्म। अब बस्तर में, तो बस्तर में कहाँ पहुँचते हैं? कांकेर। कहाँ पहुँचते हैं जी? कांकेर। कांकेर में लखनपुरी, कांकेर में लखन, कांकेर में लखनपुरी, कांकेर में क्या है आपका? लखनपुरी। कांकेर में क्या है आपका? लखनपुरी। कांकेर में है आपका लखनपुरी। क्या है जी? कांकेर में लखनपुरी। कौन सा है कांकेर में? लखनपुरी। कांकेर के बाद आपका ये बस्तर पहुंचते हैं। बस्तर में आपका धुरा गांव, कौन सा गांव? धुरा गांव और कचला, धुरा गांव और कचला, धुरा गांव और कचला। ये आपका दंतेवाड़ा, दंतेवाड़ा में टेकनार, क्या है? टेकनार, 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 दंतेवाड़ा में टेकनार, ठीक। ये अपन टोटल पढ़ लिए औद्योगिक पार्क, पूरे chhattisgarh के जितने जिले हैं उसके टोटल औद्योगिक पार्क का यहाँ पे हम लोग पढ़ लिए हैं। ओके जी।
पूरे औद्योगिक पार्क हम लोग अच्छे से पढ़े हुए हैं, अच्छे से याद किए हुए हैं। अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आप लोगों से हर एक क्वेश्चन बनेगा, ठीक है जी। हर एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन आप लोगों से बनेगा, ये मेरा वादा है, क्योंकि ऐसे तरीके से मैं आप लोगों को पढ़ाया हूँ जो आप चाह के भी नहीं भूल पाओगे, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर पहला, क्वेश्चन नंबर पहला बोलता है chhattisgarh राज्य के किस जिले में solar special economic zone SEZ विकसित किया जा रहा है? कहाँ पे विकसित किया जा रहा है जी सेज आपका कहाँ पे विकसित किया जा रहा है? Solar special economic zone cell विकसित किया जा रहा है कहाँ पे? राजनांदगांव में, कोरबा में, कबीरधाम या सूरजपुर में। 2022 में पूछा गया क्वेश्चन था, ठीक। तो कहाँ विकसित किया जा रहा है? Solar special economic zone Rajnandgaon में विकसित किया जा रहा है। कहाँ पे? राजनांदगांव में। इसका आंसर मैं pdf के लास्ट में आपको आंसर की प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस जिले में बोरई औद्योगिक क्षेत्र है? देखो बोर कहाँ लगता है जी? बोर लगता है दुर्ग में, ठीक। आंसर बनेगा देखना आप लोगों से, बोर कहाँ लगता है? दुर्ग में लगता है, ठीक। बिरकोनी औद्योगिक विकास केंद्र स्थित है, चलो बताओ, बिरकोनी औद्योगिक विकास केंद्र स्थित है, बताया था मैं, महासमुंद में बिरकोनी है, ठीक, और गरियाबंद में बेल टुकरी है, गरियाबंद में बेल टुकरी, गरियाबंद में बेल टुकरी। तो बिरकोनी कहाँ है? महासमुंद में। कहाँ पर है जी? महासमुंद में। बिल्कुल बे बिरकोनी कहाँ है आपका? महासमुंद में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौथा नंबर का क्वेश्चन है आपका, नयनपुर गिरवरगंज एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र किस जिले में स्थित है? देखो मैं आपको पढ़ाया हूँ नयनपुर कहाँ पे, ये नयनपुर गिरवरगंज कहाँ पे है? मैं बताया था जो सरगुजा संभाग है वहाँ पे तीन जगह है। पर्स कहाँ गिरीश? मनेंद्रगढ़ में। फिर सरगुजा आया, सरगुजा में एक बताया गंगा खुर्द और दूसरा बताया था नयनपुर। यहाँ पे जशपुर में बताया था बरगांव, ठीक। तो नयनपुर कहाँ है जी? नयनपुर आपका सरगुजा में है। कहाँ पे है? सरगुजा में। ओके, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पांचवा, इस राज्य में बिलासपुर के निकट निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक विकास केंद्र स्थापित किया गया है? तो बिलासपुर के लिए हम लोग क्या पढ़े हैं जी? बिलासपुर में तिफरा मंदिर है। क्या है आपका? तिफरा का मंदिर। ये आपका तिफरा का मंदिर है। क्या है आपका? तिफरा का मंदिर। तो तिफरा के मंदिर में, तिफरा के मंदिर में, तिफरा के मंदिर में का देथे? सिर में, सिर में बेल लिए, सिर में, सिर में का लिए? सिर में बेल लिए और वहाँ पहरी देथे गोरी हा। कौन देथे? पहरी देथे गोरी हा। कौन हा देथे? पहरी देथे। पहरी मतलब रखवारी करथे कौन? गोरी हा। गोरी है मतलब गोरी लड़की हा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिलासपुर में सिरगिट्टी है क्या, बोरई है क्या? बोर कहाँ लगता है हमको पता है, दुर्गा में लगता है। उरला है क्या या सिलतरा है क्या? आप बताओ कौन सा है यहाँ पे। चलो जी आंसर बताओ आप लोग, क्योंकि कोर्ट कोर्ट में कई जगह फंस भी जाता है, कोर्ट कोर्ट में कई जगह बन भी जाता है। तो बताओ, तो सील, सील वाला बताया था रायपुर में, को क्या था? रायपुर के भांटो आमाला सील में उड़ थे, आमाला सील में उड़ थे। तो सील बताया था, सील, सील कहाँ है? रायपुर खत्म हो गया, उर से भी रायपुर हुआ। अब सिर बचा, एक बचा सिर में बेल लिए, तो सिर में बेल लिए सिर गिट्टी। ओके ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। chhattisgarh का प्रथम औद्योगिक क्षेत्र कहाँ स्थापित किया? प्रथम औद्योगिक क्षेत्र ना, प्रथम बोल रहा है, तो प्रथम औद्योगिक क्षेत्र कहाँ है जी? उरला में है। उरला कहाँ है आपका? रायपुर सिटी में है। उरला कहाँ है आपका? रायपुर में है। ओके, इसका थोड़ा डिस्क्रिप्शन आगे देखते हैं। ठीक, नेक्स्ट है इसके डिस्क्रिप्शन देखो। chhattisgarh का प्रथम औद्योगिक क्षेत्र कहाँ है? उरला रायपुर में। कब बना? 1990 में। याद रखना, प्रथम है उरला में, कहाँ उरला है? रायपुर में 1990 में। chhattisgarh क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र, क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा है आपका सिलतरा। सिलतरा, सिलतरा कहाँ है? सिल में उर देथन, कहाँ है आपका? रायपुर में। और क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा औद्योगिक क्षेत्र औरेठी, तो रेठी टूरी कहाँ के हैं? बलौदा बाजार के, बाजार में मिलते हैं। रेठी टूरी कहाँ है आपका? बलौदा बाजार। सबसे छोटा है औरेठी, सबसे बड़ा है सिलतरा। ठीक है, सबसे अधिक निवेश, विनिवेश तथा रोजगार देने वाला औद्योगिक क्षेत्र कौन सा है? उरला। ओके, कौन सा है जी? उरला। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सातवां। chhattisgarh में किस औद्योगिक विकास केंद्र में सबसे अधिक लोगों को रोजगार दिया जाता है? अभी जस्ट देखे, देखो यहाँ पे क्या देखे, अधिक विनिवेश और रोजगार देने वाला औद्योगिक केंद्र कौन सा है? उरला। क्या है जी? उरला। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कौन सा? सातवें का आंसर क्या होगा? सबसे अधिक रोजगार देने वाला कौन सा हो जाएगा आपका? उरला। उरला, ठीक, उरला कहाँ है? रायपुर में। ठीक, आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक विकास केंद्र इस राज्य में सबसे अधिक विस्तृत है? विस्तृत है मतलब बड़ा है। बड़ा कौन सा है जी? बड़ा है आपका सिलतरा।
और छोटा कौन सा है? औरेठी। औरेठी, औरेठी मतलब कहाँ औरेठी है? बलौदा बाजार के टूरी मन ह रेठी रेठी है, रेठी टूरी, ठीक। और रेठी लड़कियां लोग माइंड मत लेना, यह अपना याद करने के लिए है, याद हो जाता है ऐसे सब चीज़ों से, ठीक। नौवां क्वेश्चन, chhattisgarh में वृहद औद्योगिक क्षेत्र की स्थापना निम्नलिखित में से कौन सा संबंधित नहीं है? वृहद औद्योगिक क्षेत्र, ठीक। तो वृहद औद्योगिक क्षेत्र में कौन सा शामिल नहीं है ये बताना है आपको। तो ऑप्शन नंबर ए में तिल्दा है, ऑप्शन बी में दगोरी, ऑप्शन सी में लारा और ऑप्शन डी में कापन। हम लोग सभी चीज़ें पढ़े हैं औद्योगिक क्षेत्र में, लेकिन बोल क्या रहा है? वृहद औद्योगिक क्षेत्र, किसमें? वृहद औद्योगिक क्षेत्र में कौन शामिल नहीं है ये पूछ रहा है। तो इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वीडियो हो जा रहा है लंबा, लगभग आपका अभी तक चालीस मिनट का हो गया है, तो आप लोग बोर हो जाओगे, इसलिए इसका आंसर अभी बता देता हूँ। इसका आंसर होगा कापन। कापन में क्या है? वृहद औद्योगिक नहीं, हम लोग वृहद औद्योगिक क्षेत्र पढ़ेंगे, वहाँ पे बताऊंगा मैं, कापन नहीं है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दसवां नंबर का क्वेश्चन है, राज्य औद्योगिक विकास निगम द्वारा प्रायोजित एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थान में नहीं है पूछा है, ठीक, नहीं है बताना है। हम लोग बिरकोनी पढ़े हैं, हरियन छपरा पढ़े हैं, नैनपुर पढ़े हैं और बुरई भी पढ़े हैं, लेकिन ये क्या पूछ रहा है? एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र स्थान में नहीं है ये पूछ रहा है, नहीं पूछ रहा है। तो इसको हम लोग पढ़े नहीं है, थ्योरी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, तो वहाँ पे इसका आंसर देख आंसर देखेंगे, डिटेल देखेंगे, लेकिन यहाँ पे इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर क्या होगा जी? एक हिसाब में आप लोग गेस करके दे देखो क्या हो सकता है। इसका आंसर हो जाएगा आपका बोरई जो है एकीकृत औद्योगिक विकास केंद्र में शामिल नहीं है। कौन सा है आपका? बोरई एकीकृत औद्योगिक विकास केंद्र में शामिल नहीं है, ठीक। इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारहवां नंबर का, chhattisgarh राज्य की नवीन औद्योगिक नीति समय कब से कब है? तो कब से कब है? अभी चल रहा था ना, आज कितनी तारीख है? आज आपका बाईस दो दो हज़ार चौबीस है। आज की डेट पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी बजा है आपका, बाप रे, रात का डेढ़ बजा है जी। डेढ़ बजे मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ। मेहनत क्यों कर रहा हूँ डेढ़ बजे के लिए? क्योंकि दिन में मेरे यहाँ एक कसेर है, दिन में दिन भर खटर पटर खटर पटर करता है, बहुत आवाज़ आता है, इसलिए मैं वीडियो बना नहीं पाता। एक रात में सोचता हूँ लगभग सात से दस ग्यारह बजे के बीच में करूँ, तो यहाँ पे जो लड़के लोग रहते हैं पीजी में, वो लोग थोड़ा हो हल्लो करते हैं, इसलिए नहीं बना पाता। तो मैं लगभग आप लोगों के लिए डेढ़ बजे रात में मेहनत कर रहा हूँ। आपको यकीन नहीं होता तो यहाँ पर डिस्प्ले होगा क्या? नहीं हो रहा है। तो ये देखो डेढ़ बजे है, कितना बजा है, एक बज के इकतीस मिनट हुआ है। मैं एक बज के इकतीस मिनट में आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, तो आप लोगों से भी मैं थोड़ा सा उम्मीद करता हूँ कि प्लीज़ वीडियो को अगर यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करें और कमेंट करें। आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियो है, ऐसा नहीं कि मैं उठा के कुछ भी बना दूँ, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना के लेके आ रहा हूँ। तो आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग मेरे लिए भी थोड़ा कुछ कीजिए, ठीक है। तो अभी देखते हैं दो हज़ार बाईस, दो हज़ार चौबीस, बाईस दो दो हज़ार चौबीस के हिसाब से अभी नई औद्योगिक नीति आ गई है और नई औद्योगिक नीति में चौबीस से उनतीस है, याद रखना। नई औद्योगिक नीति में अभी चौबीस से उनतीस है, लेकिन पुराना भी आपको याद रखना है, उन्नीस से चौबीस आपको पुराना भी याद रखना है, ठीक। उन्नीस से चौबीस और चौबीस से उनतीस ये दोनों आपको याद रखना है। अभी नया ये है रिसेंटली और पुराना ये है, ठीक। तो इसका आंसर क्या होगा पूछोगे, इसका आंसर अभी के हिसाब से ये हो जाएगा, पुराने के हिसाब से ये हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बारहवां नंबर का क्वेश्चन है आपका, छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक पुरस्कार योजना शुरू की गई थी। कब शुरू की गई थी? मैं आपको पहले ही बताया, फर्स्ट ही पॉइंट पॉइंट में बताया था। अब आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हो ना जी, तो इसका कमेंट करो, इसका आंसर क्या होगा, मैं नहीं बताऊंगा। और इसका आंसर क्या होगा आप लोग यहाँ पे कमेंट कीजिए, ठीक। तेरहवां नंबर का क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में कोर सेक्टर में कौन सा उद्योग शामिल नहीं? कोर सेक्टर में कौन सा उद्योग शामिल नहीं है? ऑटोमोबाइल शामिल नहीं, स्टील शामिल है, सीमेंट शामिल है, एल्युमिनियम शामिल है, कोयला शामिल है, लेकिन आपका कौन सा ऑटोमोबाइल शामिल नहीं है? कौन सा शामिल नहीं है जी? कोर सेक्टर में, जो कोर सेक्टर में ऑटोमोबाइल शामिल नहीं है, ऑटोमोबाइल शामिल नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है। चौदह बोलता है छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? औद्योगिक विकास निगम की स्थापना मैं इसको बताया हूँ, इसका आंसर आप लोग कमेंट करोगे, मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं मेहनत करूँ तो आप लोग भी थोड़ा मेहनत करो, ठीक। छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड कॉरपोरेशन का कार्यालय भी बताया हूँ, कहाँ है? रायपुर में है, ठीक है। कहाँ है जी आपका? रायपुर में है। इसके कार्यालय कहाँ है आपका? रायपुर में है। लास्ट क्वेश्चन आपके लिए बोनस क्वेश्चन है आपका, इस राज्य में बिलासपुर के निकट निम्नलिखित में से कौन से औद्योगिक केंद्र स्थापित किया गया है? बिलासपुर में कौन से स्थापित किया गया है? ठीक, तो ये क्वेश्चन रिपीटेड है। सिर गिट्टी कहाँ पे है? सिर गिट्टी में। सिर में बेल लिए पहरी देथे गोरी है, तो सिर गिट्टी। ओके जी, तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और आप लोग जी वीडियो तो देख रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत अपने टीचर के लिए भी कर दीजिए, हाँ, वीडियो को शेयर कर दीजिए, ताकि मेरे को इतने रात में जग जग के आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, मेरे को भी थोड़ा मोटिवेट मिले, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम लोग यही वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में। ओके, जय हिंद दोस्तों।